Hi everyone, my name is Tamanna Chaudhary. Welcome to my YouTube channel. I am a physics master on Unacademy for NEET UG और ये वीडियो उन सब बच्चों के लिए है, चाहे तुम 2022 या 2023 के लिए एस्पायर कर रहे हो। अगर Mechanics में तुम्हें दिक्कत आती है, अगर तुम Mechanics के न्यूमेरिकल्स नहीं solve कर पा रहे हो, तो ये वीडियो तुम्हारे लिए है। तो बेसिकली अभी मैंने अपने Telegram चैनल के ऊपर कुछ एक हफ्ते पहले एक गूगल फॉर्म डाला था, जिसके अंदर मैंने अपने स्टूडेंट से बेसिकली ये जानने की कोशिश की थी that what are the two biggest problem which they are facing right now in their preparation journey, and to just you know look at the responses from the students and seeing so many Mechanics में question solve नहीं होते हैं या फिर हमारे Mechanics में दिक्कत, हमें Mechanics में दिक्कत आती है। I was baffled. तो मैंने सोचा कि एक बार आके मैं ये चीज़ क्लियर कर देती हूँ। Let me give you three advices जो हेल्प करेगी तुम्हारी, ताकि तुम एक ऐसे स्टूडेंट से जिनसे जिसे Mechanics से क्वेश्चन solve नहीं होते हैं, यहाँ से तुम उठ के वो स्टूडेंट बन पाओ जिनसे Mechanics के क्वेश्चन solve होते हैं। Because it is very easy, the journey is a little bit long, और I can say it is longer than what how much you would like it to be, but easy journey है। मैं तुम्हें बता देती हूँ कि तुम्हें टॉप तीन चीज़ें कौन सी करनी है। नंबर वन, Mechanics को हमेशा सबसे पहले कवर करो। And I am not saying this because Mechanics सबसे इंपॉर्टेंट यूनिट है Physics का। I am saying this because Mechanics एक ऐसा यूनिट है जो सबसे ज़्यादा तुम्हारा दिमाग कंज्यूम करेगा। इतना दिमाग और कहीं नहीं लगेगा। जैसे कि Physics में जब तुम solve करते हो, it is about understanding, memorising, analysing, decision making. तो यहाँ पर जो दिमाग का खर्चा है ना, वो सबसे ज़्यादा Mechanics में आता है। तो there is no way that a student can complete the entire Mechanics in two weeks, entire Mechanics in three weeks. करने को तो यार ऐप्स बने हुए हैं कि तुम डॉक्टर बन जाओ सात दिन में, इसका मतलब बन थोड़ी जाओगे। तो अगर तुम तसल्ली से Mechanics कंप्लीट करना चाहते हो तो do understand कि ये एक मेंटल कंज्यूमिंग प्रोसेस है, एक you know intellectually consuming unit है, तो तुम्हें इसको डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा। मतलब Mechanics को तुम कभी भी उठा रहे हो ना, try to not do all the chapters of Mechanics in a single go, है ना। तो तुम ट्राई करो कि मान लो तुम Physics की कवरेज कर रहे हो, तुमने सोच लिया कि Physics की तुम पूरे Physics को कंप्लीट करना चाहते हो। Taking the example of a 2022 aspirant, इस बच्चे ने सोच लिया कि Physics के सिलेबस को ही कंप्लीट करेगा by the end of May. तो अभी तुम्हारे Physics के प्रिपरेशन में दो प्लान चलने चाहिए। एक प्लान वो जो सिर्फ Mechanics से डेडिकेटेड है और एक प्लान वो जिसके अंदर तुम और चैप्टर्स भी कर रहे हो which are not related to Mechanics. तो let them let them run simultaneously, क्योंकि अगर तुम पूरी की पूरी Mechanics एक साथ कर रहे हो तो ट्रस्ट मी इतने ज़्यादा कंज्यूम हो जाओगे ना कि तीन चार Mechanics के चैप्टर के बाद ये लगेगा कि तुमसे चौथा चैप्टर हो ही नहीं रहा है, या फिर तुमसे बायो नहीं हो पा रही है, तुमसे केमिस्ट्री नहीं हो पा रही है, you will be that mentally exhausted. तो Mechanics को तुम दो दो चैप्टर के इंटरवल में कर सकते हो, दो चैप्टर Mechanics के कर लिए, फिर दो चैप्टर, अ, कोई ईजी उठा लो, फिर दो चैप्टर Mechanics के कर लिए, फिर दो चैप्टर ईजी उठा लो, फिर दो Mechanics के चैप्टर कर लिए, दो चैप्टर फिर ईजी उठा लो, ठीक है। तो Mechanics को सबसे पहले करो, मतलब सबसे पहले शुरू करो उसको करना, because ये एक तो टाइम लेगा और एक इसको इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करने की ज़रूरत है। बच्चों दूसरी एडवाइस यहाँ पर ये आ जाती है that take the help of your teachers, take the help of your friends, take the help of internet if you are not able to solve the questions of Mechanics. देखो अभी ना Mechanics के अंदर, uh, there are a few concepts जो बेस बिल्ड करते हैं और फिर बाद में क्वेश्चन आ जाते हैं तुम्हारे एप्लीकेशन बेस्ड। अभी होता ही है ना कि, uh, for a student to have a perfectly balanced preparation, uh, of Mechanics, students should be focusing equally on those basic concepts as well as the applications of those base, uh, basics concepts. लेकिन बच्चे क्या करते हैं, they are driven, they are like कि Mechanics में तो सिर्फ बहुत ही ज़्यादा tough questions आते हैं, तो let us focus on the tough questions. You don't understand it. You don't have to focus on the tough questions. You have to focus on the basic concepts first, ताकि तुम्हें पता लगे कि कर क्या रहे हो। एक बार जब एक बहुत ही, अ, मतलब एक इमेज क्लियर हो जाएगी ना, फिर बाद में you can move on to the application based, uh, questions. So जितने भी NCERT के एग्जाम्पल्स हैं, you can take their help. जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, you can take their help, ताकि तुम्हें ये पता लगे कि कौन से मेजॉरिटी ऑफ द क्वेश्चंस हैं जिनके ऊपर तुम्हें फोकस करना है। Because भले Mechanics में से डिफिकल्ट डिफिकल्ट क्वेश्चंस बन सकते हैं, but do not forget the, uh, pattern of the NEET exam कि अगर 45 Questions आ रहे हैं तो उसमें से सा-, ज़्यादा से ज़्यादा सात से सात Questions डिफिकल्ट होंगे और ज़्यादातर जो Questions है वो मीडियम और इजी कैटेगरी से ही बिलोंग करते हैं। तो डिफिकल्ट के ऊपर इतना ज़्यादा फोकस मत करना कि तुम इजी Questions गलत कर दो या फिर तुम मीडियम क्वेश्चन गलत कर दो, ठीक है। तीसरी एडवाइस ये है कि पहले की दो एडवाइजेस याद रखो, सही बता रही हूँ, ठीक है। मैं तुम्हें कुछ भी बोल दूँ, बात है patience, like third advice should be to focus on the first two advices with patience. You will not be able to see the results बिल्कुल एकदम से, तुमसे एकदम से क्वेश्चन नहीं solve होने लगेंगे। मान लो तुमने आज से सोच लिया कि मैंने जैसे बताया है तुम वैसे Mechanics शुरू कर रहे हो, तो मे बी तुम्हें रिजल्ट एक महीने में नजर आए कि you see the improvement, because ultimately you are not giving up, so you don't have to give, give up, you just have to be patient. अगर क्वेश्चन solve नहीं हो रहे हैं तो यार एक बार तो नहीं होंगे, मैं तो लिख के दे रही हूँ, एक बार तो तुमसे क्वेश्चन नहीं solve होंगे। तो तुम डिसाइड कर लो कि what should be that time जहां पर तुमसे क्वेश्चन नहीं solve हो रहे हैं। Does it have to be the NEET exam और it has to be whilst you are preparing for the NEET exam? Of course during the preparation journey ना, तो नहीं होने दो।
सीख लो उन क्वेश्चन से, ठीक है, आंसर्स देख लो उन क्वेश्चंस के। धीरे धीरे इतना ज़्यादा सीख जाओगे, इतना ज़्यादा सीख जाओगे, एक पॉइंट तो ऐसा आएगा ना जहाँ पर क्वेश्चन सॉल्व होने लग जाएंगे। तो मुझे ये नहीं समझ आता जल्दबाजी क्यों, कि why do you want every miracle to happen right now in this moment, because it is not going to happen. फालतू के एक्सपेक्टेशन सिर्फ फालतू की डिसअपॉइंटमेंट्स लेके आएंगी, और अगर फालतू के डिसअपॉइंट होते रहे डिप्रेस हो जाओगे। तो जो करने के लिए तुम बने हो, and you all are, uh, born to achieve greatness, you all are born for greatness, so why not act like the best if you want to be the best. ठीक है, आर यू गेटिंग मी? नहीं solve हो रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, take the help but do not give up. Initially X number of questions depending on, uh, तुम्हारे कितना, uh, कैलकुलेटिव पार्ट स्ट्रांग है, वो नहीं होंगे तुमसे खुद से without looking at the solutions, but gradually improvement आएगी। लेकिन उस इम्प्रूवमेंट वाले स्टेज तक पहुंचने के लिए ये जो इनिशियल फेज है where you are not able to solve questions, तुम्हें यहाँ से तो गुजरना पड़ेगा। तुम जितनी मर्जी वीडियोस देख लो गूगल पे, how to, uh, you know, uh, how to drive a bicycle, जितना मर्जी, जब तक खुद से बाइसिकल नहीं चलाओगे और एटलीस्ट दस पंद्रह बार नहीं गिरोगे तुम्हें तो नहीं आ रहे। सो यू डिसाइड, तुम्हें गिरना मेन रेस पे है या फिर गिर-, गिरना तुम्हें मेन रेस से पहले है। ठीक है, I am hoping this video helps everyone. इस वीडियो को ज़रा सा लाइक कर दो, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर अभी तक नहीं किया है, और you can also leave your valuable feedbacks in the comment section everyone. I am hoping all of you have an amazing day. Thank you so much.